बिस्मिला करें लाहिए यह लाइब है नेर्ट के बारे में नेर्ट क्या होता है नेटवर्क एड़्रेस ट्रासलेशन मतलब कि हम इस व्ली चमिर्ट इंदर एक और नेटवर्क इसमाल कर रहे हैं ठिक है जो कि हमारे पस आंधोर भी ऐसार्ब्र गरता है ठीक है हम कर जाते हैं जब यह स्राउटर के पास पहुंचे तो इसका जो सोर्स आई-पी हो चेंज हो जाए और यह वाले सीरिस उसके साथ लग जाए तो आम तोर पर इंटरेट के लिए इसको यूज किया जाता है ताकि हमारे पास आई-पी बचाई जासके है मरे घर में अगर कै और धिए desile के उपर बहुत ज्रह लोग थैन पर जाता है यह कोई भी पैक जाता है तो इसके इवाला १ी लगाके बहुत ही पालब अधर यह झाता है तो उससे का रहता है हम जास्ट एक जान पर बहुत सारा डिबाइसी चला लेते हैं तो चलिए हम देखते हैं कि हम यह काम करते कैसे हैं मैं लें जी हमारी टपोलोजी कंप्लिक्ट हो चुकी है अब हम क्या करेंगे अब हम इनको आई पी से साइन करेंगे जिस तरह यहां पर दियेंगे हैं तो इसका इपी क्या है इसका है 192.168.1.20 यहां पर देगा 1.1 ठीक है मैं इसको करता हूं शम्हां सेम वैसे ही आई पी कंफ्रीक्ट पीड पीड गया 21.2 इसको IPS इंगर दिया ओके इसके बाद मैं करूगा इसको आई इसको शाइन से लेब गया ठीक है इनेबल, इनेबल, इनेबल गया उसको बात इंटरफेस s0.0.0 no shut IP address क्या है 201.165 201 IP address 209.201.17 dot IP address 209.165.201 258.17 dot 255.255.255.205 exit करती है ठीक है अब मैं चेकर करता हूं अब ना क्या करूंगा पैकेशन करूंगा चेक करने के लिए यहां से यहां से अंड किया तो क्या हुआ से यहां किया तो क्या हुआ तुर अब मैं करना क्या है, अब मैं करूंगा राउटिंग, क्या करूंगा मैं ROUTING, जैसे कि मैंने आपको निए पहले बिताया था on the concept क्या है कि ने रहा राप रहा है मैं जाता हूं जब यहां से इक पेकिट अंतर आए जब बाइट से निकले तो यहां पे जो IP है और यहां पर आपी आपी है चेंज हो जाए ताकि इस आपी को इस अभी में ट्रासलेट कर दे तो मुझे क्या करना पड़ेगा उसके लिए मुझे करने पड़ेगी ऐब अब क्या है अब हमारी बेसिक अब मैं करोंगा इसकी रॉटिंग क्यों करूंगा क्योंका मेरा पैकेट यहां से यहां तक जो है वो शुराणिंग रॉटिंग हो शकता है आई पी राउट 0.0.0.0.0.0.0.0 ठीक है तो मैं कहता हूँ कि जो भी पैकेट यहां यहां पर आए इस इंटरफेस से हुज़र से कि आई पर आउट का मतलब यह है फिर लोगित और नाइन टोट 165.0.0.0.1 टो फिफाइफ लो फाइफ बस यहां तो फिए ठीक है एकजिट अब मैं जागर करता हूँ आप क्या होता है मेरा थे जैसेंट अब भी नहीं होगा क्यों नहीं होगा क्योंगे यह राउटर इंस रेटर लोको नहीं जानता तो इसके लाए में क्या करना पड़ेगा मुझे करना पड़ेगा इपी राउट 192.168.1.0 255.255.255.0 इस अले राउटर में हमने स्टेटिक की थी अब मैं इसमें डिफाल्ड कि स्टेटिक कर रहा हूं तो क्या दूंगा इसको मैं दूंगा 209.165.201.18 चीक है अब मैं वह देती है अगर मैं चेक करता हूं इसकी किनेक्टिविटी तो मुझे शोग हो रहा है कि है कि मैं फिर्स्सal ताम कर लोगई भी लोटाओं जाता है तो इसका नशेच्फोल असी असलवेकरना क्या था नेटिं को थी गया हमने पिंगर कर जाट कर लेए पिंग होता है तो हम इस पर क्लिक करेंगे टीक है इंटर इनेबल गर्फीकर टर्विनल तो यह गिट्र राउट रहा है इसके में कर दो कर दो में महां पें कमाल लिकेंगे आई पी नेर्ट इन साइड इंसाइड सोर्स स्टेटिक उसके बाद हम इस वाले आई पी का इस वाले पीसी का लिखेंगे पासवर्ड 192.168.1.20 फिर हम लिखेंगे जो हमने आई पी इस आई पीस को प्लेस करना है वो है 209.165.200.225 तो हमने इसको दे दिया तो हमने एलज यहां से लेकर आह तक हमने यह नेट वाली कमांड इसके दे दिया अब ये क्या हो गया हैं हमने इस नैट करने के बाद हमने इसको इंटर पेड़न करना होता है मतलब कि जब इसंटर फेस पे पैकेट toc efficiency दाइक न gefähr पर तब क्या हो वहाँ पर हम इसको हमने IP NAT INSIDE करना है ठीक है वह जो दूसा इंटरफेस है जिससे पैकट बाहर निकलेगा इस पैकट से यहां से पैकट बाहर निकलेगा तब वह IP REPLACE हो जाएगा वह कौन सा इंटरफेस है यह वाला आप शो आई पी नैट ट्रांसलेशन ठीक है तुम्हें शो हो रहा है कि यह हमारा आई पी इंसाइट ग्लोबल है यह हमारे इंसाइट लोकल है ठीक है जब मैं अब पिंग करूंगा तो मुझे पता चल जाएगा अक्शली मसला क्या है मैंने जैसा कि हमने पहले क्या किया इस आईपतर को हमने इस नैट लोकि सपार बिता दिया इस राट टॉको इस आड़ ऑन किस अनिया अनियार कर रहे आ हैं आप लृप ले सगे Não इस cluster कर रहे हैं इस वहले है राउटर को इस नेटवर का बताना पड़ेगा, क्योंकि इसतरा पैकट चला जायगा लिकने वापस निया सकh Counter इस तरह पैकट चला जाएगा इससका बताना पड़ेगा इसके लिए क्या करेंगा करेंगा इसके हम करेंगा IP राउट 209.165.200.224 ओके 255.255.255.224 यह बार ही राइट वर्क है इसके बाद मैं आप राउट 209.165.224 ओके इसके बाद मैंने क्या किया इसके बाद मैंने किया आई पिर वहां वहां है यह कमाड्श्य इन कंप्लीट हो है क्योंकि हम ने इसके आखर में लिक रहा होता है किसे इंटरफेस से होगी जाए, .165.201, ठीक है, 209.165.201.8, exit, ठीक है, अब हमारा ये पूरा complete हो गया है, इसको हम कहते है, static net, वो क्या रहा है, वो ये रहा है, कि मैं यहां से packet भेज रहा हूँ, इसको, ठीक है, successful, अगर मैं इस वाले राक्टर को, बढ़ा करके देखता हूँ, तो मझे यह gap दाता है, show ip net translation, तो यह मुझे बताता है, कि यह, कि यह पीछे से आया packet, जाना इसने यहाँ था, तो क्या होगा, यह हमारा इस से replace हो गया, ठीक है, तो इसकी तरह यह होता जाएगा, एक और है, हमारे पास show ip net statics, ठीक है, तो यह मैं और extended, एक hit हो गया, no miss कर गये, तो यह हमारे total statics पताता है, इस system को हम क्या कहते है, static net, बट मसला यह है, कि net में सिर्फ यह वाला PC आया है, यह वाला PC net में नहीं आया, तो static net का मसला यह है, कि हमें हर एक PC को, यह वाली command देखे, जो हमने यह वाली command देखे, इसको डाला था न dynamic net, अभी हम dynamic net को भी दिखते है, dynamic net क्या होता है, अच्छा, dynamic net के लिए में क्या करना पड़ेगा, हमें जो, हम क्या करेंगे, पहली जो हमने net की है, static net, उसको हम खत्म कर देती है, उसके लिए क्या क्मार्ण है, clear IP net translation, sorry, translation के बाद हमें यह आभी, clear IP net translation, उसकी बस्टरी कहते ह oh sorry, यह होगा, यहां पर, इस mode में, clear IP net translation, तो इसने clear कर दिया, और उसके बाद में करना हमें करना हमें तो clear IP net statistics, okay, अब हमने क्या करना है, अब हमने करना है, डाइनमिक, डाइनमिक net, डाइनमिक net में क्या होता है, okay, अब हमने क्या करना है, डाइनमिक net, डाइनमिक net में क्या करेंगे, हम इस पूरे network का net को बताएंगे, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा उसके लिए हमें पड़े एक लिस्ट बनाने पड़ेगी एक लिस्ट क्या वो लिस्ट इस पूरे नेटवर्क की इस पूरे इस इसको पता हो कि कौन सा नेटवर्क यहां से इन होगा ठीक है उसके लिए हमें पता है एक्सेस लिस्ट बन यहां पर आएगा wildcard mask क्योंकि हमने यहां पर कर दिया इसके बाद हमने list तो बना लिए और हमें दूसरी चीज़ क्या चाहिए होती है यहां पर नेटवर्क आ रहा है तो यहां पर भी हम पूल लगाते हैं पहले था हमने इक IP आएगा और यहां से एक IP चला जाएगा अब यहां पर भी हम पूल लगाने के लिए पर दो बनाना परता है और बनान परता है और पूल का नाम हम रखने हैं यह इसका नाम है और नाम छो है वह केस्टीफ हो regd तब हम इसको यूज करेंगे तब भी हमें इसी लेंग्विज में यूज करना पड़ेगा 165.200.242 यह हमारा हो गया पूल के साथ साथ यह पूल का मैं क्या करना पड़ता है हम इस टब दाना पड़ता है कि कहां से स्टार्ट हो रहा है पूल और मैं बताना पड़ता है कि पूल कहां पर एंड होगा पूल कहां पर एंड होगा 209.165.200.254 तो हमने बता दिया कि पूल जो है हमारा आई-पीज का जो हम यहां पर प्लेस करने वाली है वह यहां से स्टार्ट होगा और यहां पर एंड हो जाएगा और इसका जो हमारा स्प्रिंट मास्क क्या है वो यह है नेट बास किसा क्या है वो यह है 255.255.255.224 ठीक है अब हम कर रहे हैं यहां से एक्जिट तुबार का फिर टर्वल बजा रहे हैं हम कर कर रहे हैं अब हम यहां पे वो नेट की कमार लगाएंगे क्या है IP net inside ठीक है पेले हमने यहां पे सोर्स के बाद क्या किया था स्टेटिक किया था अब हम यह लिस्ट लगाएंगे पूल का नाम क्या था पब्लीक पब्लीक एक्सस ठीक है तो यह जो पब्लीक एक्सस है इसको हम क्या करेंगे केस85 लि toothpaste निलिस्ट लिस्ट लिस्ट लिए फास के लिया था जिए ने परपर लिस्ट लिस्ट लिए था इसन यह वारी लेे सेट टीक लेड तो नव फिलीकयम क्या था इनसाइट के लिए और वर इप देंट लीक्स destruction के लिए और डायनमिक नैट में हम पूरा एक NET वरक दे रही है, इंसाइट के लिए वो पूरा एक NET वरक दे रे आउठसाइट के लिए अब अगर में इसको बड़ा करके देखना चाहूं तो मैं क्या करूँगा मैं करूँगा जस्ट एक्जिट करके शो आई पी नैट ट्रांसलेशन तो मुझे यह दिखा रहा है अगर मैं जब इसको पिंग करूँगा तो मुझे सही पता चलेगा पहले सिर्फ हमारा यह वाला पीसी इसका लगा हुआ था ठीक है अब मैं दो दिन और देखें यह हमारा यह है अब मैं जब दुबारा इसको एक और पिंग करता हूँ तो यहां पर वो एड हो जाएगा चले है तो इसको मैं बड़ा करके देखता हूँ शो आइपी नैट ट्रांसलेशन तो यहां पर वो वाला इप्र अड हो गया ठीक है तो इस तरह यहां पर एड होता रहेगा कि कौन से पकड़ गया और यहां पर को खुआप लाड है शो आइपी नैट ट्राटिक्स तो यह म मिसिस हुए है। उसके लबगा कितने stat थे यसारी चीज़ रोगा मैं बताएगा कि happier oh yeah और में यह बीदाएगा कि da подт